Hi everyone, welcome to our online learning platform. तो हमने लास्ट वीडियो में HCF और एलसीएम का टॉपिक स्टार्ट करा था और उसका बेसिक कंसेप्ट जो है वो समझा था। तो आज उसी को ही आगे फर्दर कंटिन्यू करेंगे और उसके कुछ अलग टाइप्स जो है वो आज की क्लास में हम कवर करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आज आपको ये समझना है कि अगर आपके क्वेश्चन में HCF और एलसीएम दोनों गिवन है और उनके बीच में आपको रिलेशनशिप एस्टेब्लिश करना है, यानी कि फॉर्मूला बेस्ड अगर आपको काम करना है तो उसके क्वेश्चन कैसे बनते हैं। तो जल्दी से उसको स्टार्ट करते हैं। तो HCF को जब भी आप एलसीएम से मल्टीप्लाई करते हो, यानी कि HCF और एलसीएम को अगर मल्टीप्लाई करना है तो वो किसके इक्वल रहता है, तो वो दोनों जो नंबर्स होते हैं ना, जो आपको क्वेश्चन में अभी तक गिवन थे, दो या दो से ज्यादा नंबर, तो यहाँ पे फर्स्ट नंबर एंड जो आपका सेकंड नंबर रहेगा उन दोनों के प्रोडक्ट के इक्वल होता है आपका HCF और एलसीएम का मल्टीप्लाई। सो यही कंसेप्ट रहेगा आज की पूरी क्लास के अंदर कि इसके कैसे क्वेश्चंस आपको एग्जाम में बनने को मिल सकते हैं, राइट। तो HCF को जब भी एलसीएम से मल्टीप्लाई करोगे, यानी कि HCF multiply by LCM is equal to product of the two numbers, right. तो ये आपको समझ में आ चुकी है चीज। अगर सपोज करें हमें HCF क्वेश्चन में गिवन है that is 4 और हमें एलसीएम फाइंड आउट करना है, दो तरफ कुछ नंबर्स हैं, तो पहला नंबर सपोज करते हैं हमें 20 दे रखा है और जो सेकंड नंबर है वो सपोज करते हैं हमारा यहाँ पे जो है वो है सपोज 24। तो अगर आपको इसका एलसीएम निकालना हो, मैंने सिर्फ वैल्यूज निकाली है तो ये सिर्फ एग्जाम्पल के लिए आपको बताया है, तो एक नंबर मिस है ना, तो हम इसको कैसे सॉल्व करेंगे आपको ये बड़े अच्छे से समझ में आ चुका है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारे क्वेश्चन के साथ। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर्स आपके पास है and HCF of these number भी आपके पास है, so find the greater number. तो अभी यहाँ पे क्वेश्चन क्या बना कि जो दो नंबर्स हैं उन दोनों का अगर HCF दे दिया जाए that is 37 और उन दोनों का प्रोडक्ट आपको, वो दोनों नंबर्स जो है उनका प्रोडक्ट दे दिया जाए, तो सबसे पहले यहाँ पे इंफॉर्मेशन में क्या मिस है कि उनका एलसीएम क्या होगा, है ना। तो आपसे पूछा क्या गया, उन दोनों में से बड़ा नंबर क्या होगा। ऐसे टाइप के क्वेश्चन को आप कैसे बनाओगे वहां पे। तो सबसे पहली बात, आपको HCF गिवन है और वो दोनों नंबर्स का प्रोडक्ट गिवन है। मैंने दोनों नंबर्स को ऐसे लिख दिया, डैश लगा के बीच में एक मल्टीप्लाई लगा दिया। क्यों मल्टीप्लाई? क्योंकि प्रोडक्ट है, है ना। और उन दोनों का प्रोडक्ट कितना है, वो है 4107। अभी देखो, आपको मैंने कल क्लास में क्या बताया था कि HCF होता है कॉमन फैक्टर और हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, राइट। तो अगर वो आपके पास HCF गिवन है, सो it means ये दोनों नंबर में वो आने वाला नंबर कॉमन रहेगा, यानी कि दोनों नंबर में जो HCF है वो तो आएगा ही आएगा। यहाँ पे भी 37 और यहाँ पे भी 37 होगा ही होगा, है ना। तो जब हम इन दोनों नंबर्स को साथ में लिखेंगे तो उन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे किसी ऐसे के साथ कि 4107 हो। तो सबसे पहले आप यहाँ पे एक लगा लो ए है, यहाँ पे लगा लो सपोज एक बी नंबर है, तो दोनों में कौन सा नंबर कॉमन है, 37। अगर मैं इस नंबर को 37 के साथ डिवाइड कर दूं तो मेरे पास रहते हुए ए और बी का मल्टीप्लाई बचेगा ना। यहाँ पे HCF में आपका 37 तो कॉमन है, तो ए और बी का मल्टीप्लाई करेंगे तो वो रिमेनिंग नंबर मिलेगा। यानी कि अगर मैं यहाँ पे 37 और ब्रैकेट के अंदर ए मल्टीप्लाई बी लगा दूं और यहाँ पे लिख दूं 4107, तो इन दोनों की हम कटिंग करना चाहें तो देखते हैं क्या नंबर बनता है हमारे पास। तो ये वन पे गया 37, पीछे आपका रिमाइंडर है 40, 40 फिर से किस पे जाएगा, यहाँ पे आपका 37 हो गया, पीछे 4 और 0 है आपके पास, यानी कि 40, 40 फिर से 1 पे जाएगा 37, और फिर आपके पास रिमेनिंग रिमेनिंग नंबर 3 आएगा तो 37, यानी कि ए और बी का प्रोडक्ट इस केस में आपको कितना मिला, वो मिला हमें 111। सो 111 आपको वो नंबर मिला। तो अभी हमें क्या करना होगा, अभी हम इन दोनों नंबर्स को तोड़ के लिखे। 111 को अगर तोड़ना हो तो कैसे तोड़ा जा सकता है, तो 3 के टेबल पे और तोड़ा जा सकता है 111 को। कैसे, तो 3 के टेबल पे ये 3 3 9 और पीछे रिमेनिंग है आपका 2, तो 2 यानी कि 27, तो 3 इंटू ट्वेंटी सेवन लिखा जा सकता है एक नंबर में, है ना। तो मैं यहाँ पे अगर लिख दूं कि 337 मल्टीप्लाई बाय 1 होगा, यहाँ पे मैं लगा दूं 3 होगा। तो अभी अगर आप इन दोनों का HCF लोगे तो वो 37 निकल के आ रहा है, और जो रिमेनिंग नंबर्स हैं वो आपके पास क्या क्या बन के आ रहे हैं, 1 और 3 पेयर में आ रहे हैं, तभी आपके पास 111 आएगा जो कटेगा, राइट। तो हमारा यहाँ पे इस केस में आंसर क्या होगा, एक नंबर मेरा बना 37 और जो दूसरा नंबर है वो मेरा बना 37 इंटू थ्री यानी कि 111। सो यही क्वेश्चन में आपका ग्रेटर नंबर है तो वही क्वेश्चन में पूछा है, इसीलिए राइट आंसर रहेगा ऑप्शन सी। आया समझ में? तो चलिए सेकंड क्वेश्चन पे देखें। अभी LCM of two numbers given है आपको और उनका HCF भी गिवन है। So if the sum of the numbers is 100 then find the difference of the number. अब ये एक HCF LCM का क्वेश्चन है, बट आप बोलोगे फॉर्मूले के हिसाब से तो नहीं हो रहा। देखो फॉर्मूले के हिसाब से हर कोई कर लेगा, आपको क्या करना है, उन क्वेश्चंस के ऊपर मास्टरी करनी है जो बाकियों को बनाने नहीं आ पा रहे हैं या उनको दिक्कत आती है इन क्वेश्चंस में। तो आज का टारगेट यही है ना कि वो क्वेश्चन जो आपको करने में परेशानी आती है उनके बारे में हम डिस्कस कर रहे हैं, राइट। तो यहाँ क्या क्या इंफॉर्मेशन गिवन है, एक एलसीएम गिवन है दैट इज 495 और दूसरी तरफ HCF गिवन है दैट इज 5।
अभी एलसीएम और HCF को मल्टीप्लाई कर दे तो प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर्स रहता है, बट हमारे पास वो मिसिंग है ना, हमारे पास फर्स्ट नंबर है ना हमारे पास सेकंड नंबर है। क्वेश्चन में दिया क्या गया, दोनों का सम। चलो मैंने एक बार यहाँ पे लिख दिया कि ये दोनों तो वो नंबर है, फर्स्ट नंबर को मैं ले लेती हूँ कि वो ए है एंड जो सेकंड नंबर है मेरा वो है बी। एक बार ही हमने लिखा, सुनो केस कैसे है, कहते ए और बी का जो सम है ना वो आता है हंड्रेड, तो ए और बी का सम हंड्रेड बनाना होगा, राइट। तो अभी आप इस क्वेश्चन को कैसे करोगे, इतना लॉजिक तो मैंने वही लिखा है सब कुछ जो क्वेश्चन में गिवन है। हाँ, एक दिमाग में आएगा कि अगर ए नंबर को मैं ए ले लूं, मैं बी को हंड्रेड माइनस ए लिख सकती हूँ, ये भी हो सकता है। तो ये अप्लाई कर देंगे और हम हमारा इक्वेशन के थ्रू क्वेश्चन कर देंगे। बट कोई ऐसा है जिसको इक्वेशन में नहीं उलझना, फिर भी ये क्वेश्चन बन सकता है, बट आपको वो दोनों नंबर्स बनाने आने चाहिए, राइट। वो भी हम ऐसे ही सीखेंगे जैसे पिछले वाले केस में किया। तो सबसे पहले एलसीएम मल्टीप्लाई बाय HCF होता है बराबर फर्स्ट नंबर और सेकंड नंबर के प्रोडक्ट के। अभी यहाँ पे आपको HCF देखने को मिल रहा है फाइव, मतलब इन दोनों ए और बी में फाइव तो एक ऐसा नंबर है जो दोनों में कॉमन है, है ना। तो यहाँ भी एक मैं फाइव लगा दूं और यहाँ भी एक फाइव लगा दूं। अब रहते हुए नंबर्स मेरे को फिल करने होंगे क्योंकि अकेला फाइव तो मुझे मेरा ये मल्टीप्लाई नहीं दे पाएगा। यहाँ पे आपको फाइव दिख रही गया। अभी आपको क्या करना है, ऐसे नंबर सोचने हैं जो फोर नाइनटी फाइव भी बना दे आपका, और यहाँ पे आपके ऐसे नंबर्स भी बना दें जिनका सम करने पे आपके पास हंड्रेड निकल के आए। तो ऐसे नंबर्स क्या हो सकते हैं, अब सोचो। फाइव कॉमन मिल रहा है, हम फिर से पिछले वाले केस में क्या किया था, थर्टी सेवन से डिवाइड, यहाँ हम इस कॉमन नंबर फाइव से इस प्रोडक्ट को डिवाइड कर दे तो यहाँ पे आपके पास कितना निकलता है, तो four nine the forty five, four nine the forty five और एक फाइव भी है साथ में, है ना। तो आप नाइनटी नाइन बनाने की कोशिश करेंगे, फाइव तो हमारे पास कॉमनली है ही है। तो नाइनटी नाइन कैसे बनता है, तो नाइनटी नाइन बनता है एक तो थर्टी थ्री को थ्री से मल्टीप्लाई करने पे, और एक नाइनटी नाइन बनता है इलेवन को नाइन से मल्टीप्लाई करने पे। तो जब मैं थर्टी थ्री और थ्री लगा दूंगी, बाय चांस सोच के चलो मैंने अपना ये कलर चेंज कर दिया ताकि आपको कंसेप्ट समझ में आए। अगर मैं एक के साथ थर्टी थ्री लगा दूं और दूसरे के साथ मैं थ्री लगाऊं तो ये नंबर तो फिफ्टीन आ जाएगा। ये जब मैं मल्टीप्लाई करूंगी वन सिक्सटी फाइव आ जाएगा। क्या इन दोनों का प्लस मेरा हंड्रेड बन रहा है? तो नहीं बन रहा है ना। तो ये नहीं बन रहा तो मतलब ये वाली ऑप्शन तो मेरी गलत है। अभी मुझे दूसरे नंबर्स को सोचना होगा, इमेजिन करना होगा या हिट एंड ट्रायल कुछ भी आप बोल सकते हो। तो वो क्या है, वो है इलेवन इंटू नाइन। अगर मैं एक नंबर के साथ इलेवन लगा दूं और दूसरे नंबर के साथ नाइन लगा दूं तो क्या मेरा काम बन सकता है? मुझे नाइनटी नाइन चाहिए, नाइनटी नाइन आ रहा है, मुझे फाइव चाहिए, मुझे फाइव दोनों में मिल पा रहा है। अभी अगर इनको सॉल्व करा तो एक नंबर बना फिफ्टी फाइव और दूसरा बना फोर्टी फाइव। क्या इन दोनों का सम हंड्रेड है? तो बिल्कुल है इन दोनों का सम। तो यानी कि मेरे दोनों नंबर्स मेरे पास आ चुके हैं।
पहला नंबर 55, दूसरा नंबर 45। अभी यहाँ से आपको क्या पूछा कि अगर आपके पास नंबर्स बन चुके हैं 55 और 45, दोनों का डिफरेंस क्या है, तो दोनों का डिफरेंस है 10। यही क्वेश्चन की डिमांड थी, ऑप्शन में ये है नहीं, ऑप्शन शायद गलत है इनकी, तो राइट आंसर आपका यहाँ पे बनेगा 10। तो हम करेक्ट कर लेते हैं ऑप्शन ए 10 यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर होगा, तो 10 मार्क कर लेना। क्वेश्चन समझ में आया आपको? ये समझ में आया होगा कि अगर एलसीएम और HCF दोनों क्वेश्चन में गिवन है तो आप कैसे दोनों नंबर्स को फॉर्म कर सकते हो हमारे पहले दो क्वेश्चन से। चलो इसी तरीके से हम अपना थर्ड क्वेश्चन करेंगे। Product of LCM and HCF आपके पास ऑलरेडी गिवन है। अब एलसीएम और HCF अलग से नहीं है, दोनों का प्रोडक्ट अगर आपके पास हो, difference of the two numbers, अच्छा दोनों नंबर्स आपके पास भी हैं कि उन दोनों में डिफरेंस है दो नंबर्स का, टू का, सो वो नंबर्स क्या होंगे, तो आपको ऑप्शन में वो नंबर दिखाई दे रहे हैं, नन ऑफ दीज कहीं पे भी नहीं है। सो ऐसे क्वेश्चन को हम बाय ऑप्शन भी कर सकते हैं बड़े इजीली। अभी यहाँ पे हमें नंबर, पिछले वाले केस में जो हमने नंबर्स बनाए थे वो क्यों नहीं बन सकते, क्योंकि यहाँ पे दोनों अलग अलग से गिवन नहीं है एलसीएम और HCF, बट दोनों का प्रोडक्ट गिवन है। कहते हैं कि अगर एलसीएम और HCF को मल्टीप्लाई कर दोगे ना तो आपके पास 24 निकलता है। तो दूसरी तरफ क्या है, फर्स्ट और सेकंड नंबर का प्रोडक्ट है, राइट। तो अभी हमें फर्स्ट और सेकंड नंबर को मल्टीप्लाई करके सिर्फ और सिर्फ ये चेक करना है कि 24 कैसे आता है। तो देखिए तो टू फोर द एट होता है, तो ये तो बिल्कुल नहीं होगा। सिक्स फोर द ट्वेंटी फोर होता है, यही हमें चाहिए, बट बाकी ऑप्शन भी देख लो तो एट सिक्स द फोर्टी एट, एट टेन द एट्टी, तो ये दोनों ऑप्शन भी नहीं है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर बना ऑप्शन नंबर बी। सही है। अब आपने दोनों मेथड सीख लिए, अगर नंबर बनाने हैं तो कैसे बनाएंगे, अगर नंबर गिवन है तो कैसे काम करेंगे, राइट। तो चलो इसी के साथ चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ओके, सो एक और क्वेश्चन जिसमें आपने एलसीएम और HCF का multiply equals to product of two numbers लगाना है, बट कैसे? यहाँ पे क्या क्या गिवन है, LCM of two numbers is 45 time their HCF। अभी ना HCF दिया है पहली लाइन में, बट इतना बोल दिया कि जो एलसीएम है वो 45 टाइम्स है HCF का। If one of the number, अगर दोनों में से एक नंबर 125 है एंड सम ऑफ HCF और एलसीएम आपको गिवन है 1150, so find the other number. क्या क्या क्वेश्चन में इंफॉर्मेशन गिवन है? सबसे पहले एलसीएम जो है वो HCF का 45 टाइम है। अगर मैं HCF को H लिख दूं तो मेरा एलसीएम क्या है उसका 45 टाइम, यानी कि 45h हो गया।
ये दोनों बातें क्लियर। अभी उसके बाद में उन्होंने क्या बोला, अगर उनमें से एक नंबर आपको गिवन है तो दूसरा नंबर आपको फाइंड आउट करना है। कैसे करेंगे भाई? तो तीसरी लाइन की हेल्प पहले लो। तीसरी लाइन में आपके पास क्या इंफॉर्मेशन है कि इन दोनों का सम यानी कि एलसीएम और HCF का सम जो है वो 1150 है। एलसीएम है मेरा 45h और HCF है मेरा h, दोनों का सम है बराबर 1150। तो अभी इन दोनों को प्लस करें तो वो होगा 46h जो कि इक्वल्स टू 1150 होगा। अभी हमें क्या करना है, इन दोनों को सॉल्व करना है। तो कैसे सॉल्व करेंगे हम, पहले इन नंबर्स को छोटा कर दे थोड़ा, तो ये 2 के टेबल पे 23 हो गया और ये 2 के टेबल पे 5 पे गया, है ना, पीछे आपका 7 पे गया, 14 और फिर 5 पे गया। तो अभी इसको अगर हम 5 से मल्टीप्लाई कर दे, अ, नहीं थोड़ा बड़ा करना पड़ेगा, तो ये आपका h की वैल्यू बनती है 2 पे जाएगा 46, 46 जाएगा तो 115 जो कि 5 पे जाएगा, है ना। तो 46 यहाँ पे गया तो यहाँ पे रिमेनिंग आपका 115 आ गया, 115 फिर से आपका ये आ जाएगा 25 के ऊपर ही। तो लेट मी जस्ट चेक कि 25 के साथ इसको निकाला जा सकता है। तो एक मिनट, ये आपका हो गया 7 और ये 10 और ये 575, बिल्कुल सही है हमारा ये कैलकुलेशन सही है कि ये 25 पे जाएगा। तो हमारी यहाँ पे h की वैल्यू 25 आपके सामने है। अगर मेरा h 25 आ गया, मुझे क्या पता करना है, मुझे वो दोनों नंबर्स निकालने हैं। तो अभी हम फॉर्मूला यूज करेंगे। तो 45h यानी कि एलसीएम का मतलब क्या हुआ, 45 इंटू 25, और जस्ट अ सेकेंड, आगे h है मल्टीप्लाई में, h की वैल्यू भी कितनी है, 25 है। फर्स्ट नंबर उन्होंने बोला 125 है और दूसरा नंबर आपको पता करना है। तो इसकी कटिंग कर दें हम, तो 25 के टेबल पे 125 5 पे जाता है, 5 के टेबल पे ये 9 पे जाता है। तो हमें दोनों को मल्टीप्लाई करना है, तो ये हो गया 25 18 और ये हो गया आपका, अ, अ, 9 टू द 18, 18 प्लस 4 225 आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर आ गया। सो ऑप्शन सी यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर है। आया समझ में? दोनों क्वेश्चंस क्लियर हैं आपको? So let's move to the next one. HCF of two numbers. अब इस क्वेश्चन में क्या है कि आपको दो नंबर्स हैं, उन दोनों का HCF दिया गया है 8। So which one of the following can never be their LCM. तो इनमें से कौन सी ऑप्शन है जो उसका एलसीएम नहीं हो सकती? तो देखो यहाँ पे आपको बोला कि दो नंबर्स है, दोनों का HCF अगर 8 है तो दोनों में यस ये 8 एक नंबर है जो कॉमनली आएगा ही आएगा। उसके अलावा कहते हैं उनका एलसीएम क्या नहीं हो सकता। तो जब हम एलसीएम निकालते हैं इनके अलावा कुछ ऐसा नंबर होगा जो यहाँ पे होगा, बट जो भी इनमें से ऑप्शन होगी वो ऐसी होगी जो 8 के टेबल पे डिवाइड नहीं होती। समझ में आई ना बात? तो ऐसी कौन सी ऑप्शन है, ये 8 के टेबल पे डिवाइड होता है, ये भी 6 पे, ये 7 पे, बट ये 8 के टेबल पे डिवाइड नहीं होता। सो हमारा करेक्ट आंसर भी क्या है, option number D, that is 60। Done. So let's move to the next one.
If HCF and LCM of two numbers are given here, तो HCF और LCM दोनों गिवन है 11 and 385. If one of the number lies between, अब ये लाइन थोड़ी सी कंफ्यूज कर दी क्या कि उनमें से जो पहला नंबर है अगर वो 75 और 125 के बीच में आने वाला कोई नंबर है तो वो नंबर क्या होगा, क्या होना चाहिए भाई वो नंबर, अभी हमें पता करना होगा। तो इसके लिए हम फिर से वही वाला कंसेप्ट यूज करेंगे जो हमने आज के फर्स्ट क्वेश्चन में सीखा है, ठीक है। तो अगर आपके पास HCF है 11, आपके पास LCM है 385, तो आपके वो दोनों नंबर्स क्या बनने चाहिए। और इतना याद रखना जो भी पहला नंबर होगा वो 75 से 125 की रेंज में रहना चाहिए, ठीक है ना। तो अभी चलो नंबर बनाते हैं। जब उन्होंने बोला कि HCF 11 है, यानी कि यहाँ पे भी 11 है और यहाँ पे भी 11 है, तो अभी मुझे क्या करना चाहिए, मैंने आपको फिर से वही बताया कि इस 11 से रिमेनिंग नंबर को डिवाइड कर दो, तो वो है 385। जब मैंने 385 को 11 से डिवाइड करा तो मेरे पास एक नंबर निकल के आया 33। ये मैंने सिर्फ आपको समझाने के लिए यहाँ कट करा है। तो 33 मिल रहा है, मतलब इस 11 के साथ इन दोनों में ऐसे नंबर्स होंगे जिनको मल्टीप्लाई करने पे 33 निकल के आएगा। तो 33 कैसे आ सकता है भाई? यस, तो बनाना शुरू करो 33। तो 3 इंटू इलेवन करने पे आपका 33 निकल के आएगा, और सॉरी 35, सॉरी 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 35 यहाँ पे आएगा, करेक्ट कर लेना इसको, 35 आएगा, 35, ठीक है। तो समझाते समझाते मैंने यहाँ पे 33 लिख दिया था, 35 आएगा। क्लियर है यहाँ पे? <coughs> अभी हमें 35 बनाना होगा, वो कैसे आ सकता है? तो सेम 5 इंटू सेवन, मतलब एक नंबर के साथ यहाँ पे 5 होगा, दूसरे के साथ 7 होगा, तभी इन दोनों का प्रोडक्ट इसके बराबर आ पाएगा। तो अभी यहाँ पे आपने क्या देखा, 5 और 7, मतलब एक नंबर मेरा 55 है और जो दूसरा नंबर है वो 77 है। अभी उन्होंने क्वेश्चन क्या पूछा था, वो नंबर 75 से 125 के रेंज में होना चाहिए, तो ये आपका ऑप्शन ए यहाँ पे करेक्ट हो गया। तो अभी आपको ये मेथड करना आ गया होगा, बिल्कुल क्लियर हुआ होगा, राइट। तो ये हमारा आंसर बना। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कहते हैं product of two co prime numbers is 117, so find their LCM. क्या मतलब है इनके कहने का? तो ये कहना चाहते हैं कि आपके पास दो नंबर्स हैं, कोई एलसीएम HCF के भी बात नहीं करी, कहते दो नंबर्स हैं, दोनों का प्रोडक्ट करते हो तो 117 है और ये दोनों नंबर्स को प्राइम है। तो मैंने आपको बताया था को प्राइम नंबर कौन से होते हैं, वो प्राइम नंबर भी हो सकते हैं। तो सुनो फिर से, वो प्राइम नंबर भी हो सकते हैं। जैसे मैं बोलूं नाइन इंटू सेवन, इनमें से जो सेवन है वो प्राइम नंबर है और नाइन है जो वो कंपोजिट नंबर है। तो प्राइम नंबर जो सिर्फ और सिर्फ अपने टेबल पे जाता है। अगर मैं इन दोनों को देखूं, इन दोनों नंबर्स को, तो क्या ये को प्राइम है? सो उसके लिए आपको ये नहीं देखना कि दोनों नंबर प्राइम ही होने चाहिए, प्राइम हो ना हो कोई फर्क नहीं पड़ रहा। फर्क ये पड़ता है कि ये दोनों अगर आपस में डिवाइड नहीं होते तो ये एक को प्राइम का पेयर है। अगर ये दोनों आपस में डिवाइड होते हैं, जैसे मैं यहाँ पे नाइन और ट्वेल्व लिख दूं, ये दोनों आपस में क्या डिवाइड होते हैं, तो आप बोलोगे दोनों ही कंपोजिट नंबर तो हैं बट आपस में डिवाइड नहीं होते, तो ये को प्राइम है। उन्होंने यही बोला कि दो ऐसे नंबर है जो को प्राइम है और उनका प्रोडक्ट 117 है, 117, तो उनका एलसीएम क्या होना चाहिए। तो देखो उनका एलसीएम जो बनेगा ना, वो पहले नंबर्स निकाल लो फिर बनेगा। तो आप तो बोलोगे HCF तो है ही नहीं यहाँ पे, तो हम कैसे नंबर्स पता कर दे। यस, तो अभी आपको क्या लगता है वो नंबर्स क्या आप बना सकते हो? कोई तो दो नंबर है जिनको मल्टीप्लाई करा तो बनाए तो कैसा जाएगा, एक थ्री के ऊपर जा रहा है ये, थ्री थ्री दा नाइन, पीछे बचा टू, तो थ्री नाइन दा ट्वेंटी सेवन, तो यानी कि थर्टी नाइन को मल्टीप्लाई करा जाए थ्री से तो मेरा वो नंबर बन सकता है। या फिर क्या होगा, वो दोनों नंबर्स के लिए आप thirteen into three into nine into three कर सकते हो, तो भी मेरा यही नंबर आएगा, थर्टीन इंटू थ्री करने पे वन हंड्रेड सेवनटीन। या एक और क्या मेथड हो सकता है, यहाँ पे वन हंड्रेड सेवनटीन को वन से मल्टीप्लाई करा जाए तो भी सेम यही नंबर बनता है आपका। तो इन्होंने यही पूछा है कि मुझे नंबर से कोई मतलब नहीं है, उनका एलसीएम क्या होना चाहिए। तो देखो पहले केस में अगर आप देखो या दूसरे केस में आप देखो तो आपको क्या देखने को मिल रहा है, नंबर को प्राइम है। क्या ये को प्राइम है? ये दोनों तो खुद में डिवाइड होते हैं, तो ये तो वहीं पे रिजेक्ट हो गया। ये को प्राइम है, ये को प्राइम है। तो अगर मुझे इनका एलसीएम निकालना होना तो एलसीएम वही आएगा जो दोनों पे कॉमन है, यानी कि वो 117 ही निकलेगा। तो अभी आप समझो इसकी ट्रिक क्या है। तो उसके लिए मैं आपको बताऊं कि अगर आपको ये बोला जाए क्वेश्चन में कि दो को प्राइम नंबर्स हैं, दो को प्राइम नंबर्स हैं और उनका जो प्रोडक्ट है वो दिया जाए क्वेश्चन में, तो उनका एलसीएम भी वही रहेगा, आपको कुछ और नहीं करना, उनका एलसीएम वही रहेगा। जैसे यहाँ पे मैंने थर्टीन और नाइन लिया था, तो थर्टीन और नाइन को जब आप मल्टीप्लाई करोगे तभी उनका एलसीएम 117 ही निकलेगा। अगर 117 और एक नंबर को लोगे, इनका एलसीएम भी करोगे तो 117 ही निकलेगा। समझ में आई बात? तो जब भी वो बोले को प्राइम है और उनका प्रोडक्ट दिया हुआ है, एलसीएम एज इट इज वही रहेगा। बट अगर आपसे पूछ ले HCF तो इनका नंबर का HCF करके देखो क्या ये डिवाइड हो रहे हैं, नहीं हो रहे ना, तो इनका HCF दोनों केस में वन रहेगा। तो आपको ये याद रखना होगा कि एलसीएम पूछा जाए तो वही नंबर इटसेल्फ होगा, बट अगर आपसे पूछ लिया जाए HCF तो वो हमेशा वन होता है, राइट। सो अगला क्वेश्चन क्या है, greatest number that exactly divide these three numbers. तो अगर आपको इन तीनों नंबर्स को डिवाइड करना हो तो बड़े से बड़ा ऐसा कौन सा नंबर लोगे। सो आप बोलोगे इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने के लिए हम डिवाइड करके चेक कर सकते हैं, ये नंबर पूरे पूरे डिवाइड होने चाहिए और यहाँ से हमारा आंसर हमें मिल जाएगा। आप बिल्कुल सही हो, आज के लिए आप इसको ऐसे ही रखो, क्यों? क्योंकि आने वाली कल की क्लास में हम ये समझेंगे, जो हमारी नेक्स्ट क्लास होगी, इसको निकालने का शॉर्टकट मेथड क्या होता है। आज के लिए क्या करेंगे, हम इनको डिवाइड करके देख लेते हैं। बड़े से बड़ा नंबर चाहिए तो सेवन से ये कटता है, हाँ जी कटता है सेवन के टेबल पे, है ना। तो सेवन के टेबल पे वन डबल जीरो वन क्या कटता है, तो सेवन वन दा सेवन, पीछे रिमाइंडर है three thirty, seven four the twenty eight, पीछे रिमाइंडर टू, तो सेवन थ्री दा ट्वेंटी वन। ये भी कट रहा है, ये कटेगा क्या सेवन के टेबल पे, तो सेवन थ्री दा ट्वेंटी वन, पीछे थर्टी थ्री, तो सेवन के टेबल पे ट्वेंटी एट, पीछे आपका हो जाएगा थर्टी थ्री और ट्वेंटी एट की कटिंग करे तो फाइव फिफ्टी सिक्स, तो ये भी कट रहा है। किसी और से चेक करना है तो मैं इलेवन से चेक करके देखूं तो ये इलेवन से नहीं कटता, मतलब ये तो आंसर नहीं है, है ना। वन जीरो फाइव ही इलेवन के टेबल पे नहीं कट पाएगा, एक सौ दस जाता है। तो ट्वेंटी वन के ऊपर अगर इसको चेक करें तो ट्वेंटी वन के टेबल पे वन जीरो फाइव क्या जाता है, तो यस ये तो चला जाएगा। आगे का देखें तो ट्वेंटी वन के टेबल पे ये ट्वेंटी वन पे गया, पीछे आपका रिमाइंडर थर्टी थ्री है, तो फिर से ट्वेंटी वन के टेबल पे आप जाओगे तो ये रिमाइंडर वन ट्वेंटी सिक्स आ जाएगा, तो ये तो ट्वेंटी वन के टेबल पे जा रहा है। तो आपको चेक करना होगा बड़े से बड़ा नंबर, वो बताएगा वन डबल जीरो वन। अगर मैं वन डबल जीरो वन की कटिंग ट्वेंटी वन से करूं तो ट्वेंटी वन के टेबल पे ये हमारा फाइव पे सिक्स पे तो नहीं बड़ा आ जाएगा, फाइव पे ये जाएगा तो भी बड़ा होगा, फोर पे जाएगा, ये फोर पे जाएगा तो एटी फोर होगा, एटी फोर गया तो यहाँ पे सिक्स और यहाँ पे आपका वन सिक्सटी वन आ जाएगा। जस्ट अ सेकेंड, तो ये सिक्सटीन, ओके हाँ ठीक है, हमारा ये सही है, सौ का कर दिया तो मैंने वन सिक्सटी वन ट्वेंटी वन के टेबल पे नहीं जाता, तो यहाँ से पता चल चुका है हमारा राइट आंसर क्या है, option number B that is seven. तो चलिए एक और क्वेश्चन करें, greatest possible length which can be used to measure exactly. अच्छा, अगर ये क्वेश्चन आ जाए कि ग्रेटेस्ट पॉसिबल लेंथ कौन सी हो सकती है, सो उस केस में हमें क्या निकालना चाहिए, हमें HCF की हेल्प लेनी होगी, बट इनमें यूनिट्स आपको सेम करने होंगे। ऐसा क्वेश्चन कई बारी एग्जाम में देखने को मिला है।
तो पहला नंबर सेवन मीटर है, हम इसको सेवन हंड्रेड सेंटीमीटर में लिख दें। One metre is equal to hundred centimetre, तो seven metre is equal to seven hundred centimetre. Next हमारे पास थ्री मीटर एटी फाइव सेंटीमीटर है, तो थ्री मीटर को कन्वर्ट करें अगर सेंटीमीटर में थ्री हंड्रेड हो गया और प्लस एटी फाइव है तो ये हो गया थ्री एटी फाइव पूरा सेंटीमीटर में। अगला नंबर भी ऐसे ही है, ट्वेल्व हंड्रेड, ट्वेल्व मीटर है, तो ट्वेल्व मीटर को अगर हम सेंटीमीटर में लेके जाएं तो ट्वेल्व हंड्रेड सेंटीमीटर प्लस नाइन्टी फाइव, तो ये हो जाएगा ट्वेल्व नाइन्टी फाइव सेंटीमीटर। अभी आप आगे क्या करोगे, आगे आप इनका HCF सॉल्व करेंगे। तो अगर इसको तोड़ के लिखना हो तो ये सेवन इंटू हंड्रेड है, सेवन इंटू हंड्रेड को अगर हम तोड़े तो seven into twenty five into four, twenty five को कैसे लिख सकते हैं फाइव का स्क्वायर, फोर को कैसे लिख सकते हैं टू का स्क्वायर। अगर हम इसको देखें थ्री एटी फाइव तो ये फाइव के टेबल पे जाएगा, तो फाइव सेवन द थर्टी फाइव, पीछे आपका रह गया फाइव, तो फाइव फाइव सेवन द थर्टी फाइव हो गया, पीछे आपका थर्टी फाइव है, फाइव सेवन द, तो इसको फिर से कट करा तो इलेवन इंटू सेवन, तो यहाँ से ये निकला, यहाँ से ये निकला। अभी अगर इसको करें तो फाइव के टेबल पे ही आप करोगे तो फाइव टू द टेन, पीछे आपका टू है तो five five the twenty five, five nine the forty five, इसको कट करा तो फाइव सेवन के टेबल पे जाते हैं तो seven three the twenty one, seven seven the forty nine. तो अभी हमें यहाँ से क्या देखने को मिल रहा है, तीनों में एक फाइव कॉमन है तो HCF है, ग्रेटेस्ट पॉसिबल लेंथ है तो HCF में फाइव कॉमन है। उसके अलावा तीनों में एक सेवन कॉमन है तो फाइव इंटू सेवन यानी कि थर्टी फाइव सेंटीमीटर वो एक ऐसी लेंथ है पॉसिबल ग्रेटेस्ट लेंथ जो इनो, इन तीनों मेजरमेंट्स को मेजर कर सकती है, इसीलिए इसका right answer option number C रहेगा। तो आज के क्वेश्चन आपको समझ में आए होंगे, ये हमारा लास्ट क्वेश्चन था आज का, ठीक है। तो एक क्वेश्चन मैं आपको होमवर्क देना चाहती हूँ जिसका आंसर हम नेक्स्ट क्लास के अंदर करेंगे। So that will be your question for your homework. इसका आंसर करना और कमेंट बॉक्स में मुझे इसका आंसर बताना कि क्या आएगा। इस केस में हमें HCF निकालना है कि एलसीएम निकालना है, आपसे पूछा है मैक्सिमम नंबर ऑफ स्टूडेंट्स के बारे में, ठीक है। इसी के साथ मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में जहां हम HCF और एलसीएम के कुछ और क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे। Till then preparation hard. Thank you everyone.